Hello viewers, welcome back to cook easy and delicious. Friends, आज हम अपने किचन में बनाएंगे आलू से दो मज़ेदार रेसिपियाँ। एक तो हम बनाएंगे चटपटी तीखी आलू की चाट और दूसरी रेसिपी हम बनाएंगे Chinese Cutlet, जो कि बच्चे बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो आप इन दोनों रेसिपीज़ को ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलते हैं अपनी फर्स्ट रेसिपी की तरफ। तो हम पहले बना लेते हैं Chinese Cutlet. तो मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी पटैटो को बॉयल कर लिया था और फिर उन्हें मैश कर लिया। फिर साथ ही मैंने ना एक नॉर्मल मैगी वाला पैकेट लिया था, उसको बॉयल किया सिर्फ। उसके बाद हम यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर तीन से चार बड़े चम्मच कैप्सिकम ऐड कर रही हूँ और यहाँ पर इतनी ही क्वांटिटी में मैं प्याज ऐड करी जिन्हें मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया। और यहाँ पर मैंने ये कैरेट ऐड किया। टमाटो को मैंने यूज़ नहीं किया क्योंकि टमाटो से क्या हो जाता है, कटलेट सौगी हो जाती है। उसके बाद half teaspoon chilli flakes और थोड़ा सा ये डालेंगे यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं आप। फिर मैं यहाँ पर half teaspoon black pepper add कर रही हूँ, ब्लैक पेपर पाउडर। और उसके बाद मैं यहाँ पर ज़ीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ, ये भी हाफ़ टी स्पून के करीब है। और फिर मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है और यहाँ पर मैंने डाली है फ़ाइन ग्रीन चिली एक से दो। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। तो ये सारी चीज़ें में जब हम मिक्स कर लेंगे तो ये जो है हमारा डो जो है बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे हम नॉर्मल साइज़ का एक बॉल बनाएंगे कटलेट बनाने के लिए, पहले जैसे हम रोटी के लिए पेड़ा तोड़ते हैं ना, इस तरीके से एक बॉल बना लेंगे, ये देखिए। और फिर उसको लाइटली हम क्या करेंगे, प्रेस करेंगे, उसे एक कटलेट की शेप दे देंगे। इसी तरीके से आप क्या करें, थोड़ी सी क्वांटिटी में लें आप और फिर उसको राउंड शेप में ऐसे करें और फिर उसको लाइटली प्रेस कर लें। तो इसी तरीके से आप क्या कर लें, सारे कटलेट बनाकर तैयार कर लें। ये बहुत ही ईजी है इसे बनाना और टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो पहले मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया और उसके अंदर ना दो बड़े चम्मच राइस फ्लावर और दो बड़े चम्मच मैंने कॉर्न स्टार्च ऐड किया। अगर आपके पास राइस फ्लावर नहीं है तो आप मैदा भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें ना पानी ऐड कर देंगे और इसकी ना एक स्लरी तैयार कर लेंगे इस तरीके से। देखिए लिक्विड बैटर है ना, बिल्कुल यही। इससे क्या होता है, हमारी जो कटलेट है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। तो पहले हम क्या करेंगे, इस स्लरी के अंदर कटलेट को डिप करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम्स लिए हैं, इसके अंदर इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से साइड से भी अच्छे से कोट कर लेंगे। फिर अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी पसंद है तो आप इस स्टेप को क्या कर लीजिए, रिपीट कर लीजिए, स्लरी के अंदर डिप कीजिए, फिर ब्रेड क्रम्ब से कोट कीजिए। फिर ना आप क्या करें, कटलेट को ना थोड़ी देर फ्रिज में रख दें, उससे ये बहुत अच्छे से सेट हो जाते हैं। यहाँ पर मैंने एक फ्राई पैन में ना ऑयल ऐड कर लिया है। हम इनको क्या करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन कटलेट रख दिए। अब इनको हम ना मीडियम फ्लेम पर एक साइड से एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। जब इनका अच्छे से कलर चेंज हो जाएगा, एक साइड से बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगी ना, जब हमें इन्हें चेंज करना है। ये देखिए एक साइड बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है और देखिए हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं सेकना क्योंकि जल्दी से कलर आ जाएगा, फिर ये अंदर से अच्छी नहीं पकेंगी। तो मैंने ना मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इन्हें अच्छे से पका लिया। देखिए मैं आपको दोनों साइड्स दिखाती हूँ, बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। अब मैं इसको थोड़ा सा ना राउंड में घुमा लूँगी ताकि जो इसकी ये एजेस वगैरह है ना वो भी अच्छे से सिक जाए।
तो ये कटलेट हो चुकी है हमारी रेडी। अब इन्हें हम कर देंगे सर्व। आप इन्हें सॉस के साथ या केचप के साथ भी खा सकते हैं, रमज़ान में भी बना सकते हैं। नेक्स्ट रेसिपी हम बनाएंगे आलू की चटपटी तीखी चाट, जो कि बच्चे बड़ों सभी की फेवरेट है। तो इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो मैंने यहाँ पर ना हाफ़ के जी पटैटो लिए, तो मैंने उनको ना आधा बॉईल किया था, मतलब फिफ्टी परसेंट कुक किया था। उसके बाद मैंने इस तरीके से कट कर लिया। यहाँ पर बहुत मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, पटैटो को इसमें ऐड कर देंगे। क्यूब साइज़ इसमें कट किया था। बहुत ही आसान रेसिपी है। पटैटो को हाफ डन कीजिए और कट कीजिए और फिर ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। जब इनका कलर चेंज होने लगे तो इनको पलट दीजिए। देखिए अब मैं ना इनको चला दूंगी एक बार, ताकि ये अच्छे से बिल्कुल क्रिस्पी हो जाए और इनका गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। तो थोड़ी देर बाद जब मैंने चेक किया तो ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुके थे, कलर बिल्कुल चेंज हो चुका था, तो मैंने इन्हें निकाल लिया है। तो अब अपनी चाट बना लेते हैं हम। तो हम जब आपको सर्व करना हो ना तो आप उतनी ही बनाएं। उसके बाद मैंने यहाँ पर आलू के अंदर थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, उसके बाद थोड़ी सी लाल मिर्ची, चाट मसाला, ये सारी चीज़ें हम क्या करेंगे ऐड करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़े से टमाटर जो मैंने बारीक कट किए थे ऐड कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया और थोड़ा सा नींबू क्या करेंगे, हरी चटनी और फिर थोड़ा सा नींबू स्क्वीज़ कर लेंगे। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त चाट बनकर तैयार हो जाती है। इसे आप क्या करें अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप मिर्च नमक की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अब मैं ना थोड़ा सा इसको ऊपर और क्रंची बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ना पापड़ी ऐड की है और उसके बाद थोड़ा सा दही ऐड करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ी सी लाल चटनी ऐड कर रही हूँ और थोड़ी सी हरी चटनी डालेंगे। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त बनके तैयार होगी। थोड़े से मैंने ऊपर से ना गार्निशिंग के लिए सेव ऐड कर दिया और फिर थोड़ा सा रेड चिली पाउडर स्प्रिंकल कर दिया, जिससे इसका लुक बहुत ही अमेजिंग आता है। तो आप देख सकते हैं ये चाट बनकर तैयार हो चुकी है। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching.